लेक्चर नमबर 6 स्टार्ट करने जा रहे हैं आप लोग क्लास 11 एक्जाम्पलर प्रॉब्लम्स का और उसके पहले कुछ हम NCRT के डाउड देखते हैं तो देखिए सबसे पहला डाउड जो है आपके सामने आज हमें एक प्रॉब्लम लेकर के आ हैं क्वेशन नमबर 22 नमबर 22 चलिये दिखिए क्या कह रही है प्रॉब्लम सबसे पहले इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें कजिन नमबर 22 को फिर आंगे बढ़ेंगे Q22 का कहना है, Cot x into Cot 2x, prove that है question में, Cot x into Cot of 2x, minus Cot 2x into Cot 3x, Cot x equals to 1, हमें लेकर क्याना है, question का start कहां से करेंगे दोस्तों, हम लोग start यहां से करेंगे, कि हम जानते हैं कि 3x equal to होता है, 2x plus x, अब यहां पर दोनों तरफ का Cot ले लिजे, तो Cot of 3x is equal to Cot of, इसे 2x plus x के बजाए, x plus 2x है, 2x plus x, जो भी लिखना है, अब आपको लगाना है Cot of a plus b का formula, तो मैं चाहूंगा कि आप लोग मुझे बताएं, Cot a plus b का formula क्या होता है, upon Cot b plus Cot a, चली, चेक कर लिजे, formula होता है, तो अब यहां पर आप एक बार formula देख लें सभी लोग, Cot a plus b का, okay, Cot a, Cot b minus 1 upon Cot a plus Cot b, बिल्कुल, Cot b plus Cot a, sorry, तो यह बिल्कुल साही formula लिखा हमने, अब इसको आप apply कर दीजे, यहां पर, तो Cot of 3x equal to Cot of x plus Cot of 2x upon में, यहां पर कितना आजाएगा, Cot of b, b की जगह है, 2x plus Cot of x, ठीक है बच्चों, अब चली रेके क्या करते हैं, इसके आँगे इसको solve कीजे, cross multiply कर दीजे, यहां से यह चीज यहां जाएगी, तो Cot of 3x के सान multiply में चला जाएगा कितना, Cot of 2x plus Cot of x equals to Cot of x plus Cot of 2x, यह multiply में चला गया, अब क्या होगा, देखे, यहां पर है Cot of 3x into Cot of 2x plus Cot of x into Cot of 3x equal to Cot x plus Cot of 2x, यह है, एक मिनट, यहां पर थोड़ी से mistake हुई है, multiply यहां पर, ओके, और क्या था, minus का 1 भी था, तो यहां पर multiply होगा, और minus का 1 भी आएगा, जो कि मैं थोड़ा सा गलती कर बैठा, multiply और minus का 1, अब ठीक है, अब देखे, आपके पास में यह चीज़ जो है, यह चीज़ माइनस में है, और एक काम करी, तो आप इसको 1 को इधर ले आए, तो यह 1 यहां आजाएगा, तो यह क्या बन गया, यह बन गया, Cot x into Cot 2x, माइनस यह वाली पार्टी उधर ले आए, तो माइनस में चले जाएगी, तो Cot 2x आँगे लिख लो, और Cot 3x पीछे लिख लो, फिर यह वाली पार्टी भी दल ले आओ, तो क्या हो गया, Cot x into Cot of 3x, चेक कर लिजे, यही प्रूब करना था, यही आपको प्रूब करना था, आप एक बार देख लिजे, डन, चलो, नोट कर लो, चले बचो, अगले concept की ओर चलते हैं, आपको मैंने एक formula बताया था, याद कीजे, sin square a, minus sin square b, that is equal to, sin of a plus b, into sin of a minus b, यह formula मैंने आपको बताया था, अब आईए, इस पर basic question मैं आपको कराता हूँ, उसको देखिए पहले आप, फिर उसके बाद आगे की बात करते हैं, तो आपके पास जो question है, बिटा है, आपके NCRT का question number 13 है, क्या कहरा question, cos square 2x, cos square 2x, minus cos square 6x, equal to आपको प्रूफ करना है, 4x, बिटा यहाँ पर x नहीं होगा, 4sin, sin x होगा, 4x नहीं होगा बिटा, चेक करिए आप, 4sin x, into sin 8x, साइद यह होगा, x नहीं होगा कभी, ओके, यही है न question, x नहीं है न, हाँ, तो 4sin x into sin 8x, अब ठीक है, नहीं होगा, तो बिटा, यहाँ पर cycle लेज़े, sin 4x, actually, तो इसको हम सुधार देते हैं, हमें क्या प्रूफ करना है, sin 4x into sin 8x, यह प्रूफ करना है, चलिए देखे, अब ठीक है, ठीक है, कैसे प्रूफ करेंगे, देखे, यह formula लगाना है, क्योंकि पूरी की पूरी पंचाय थे हैं, आप sin में, तो sin में लाने के लिए पूरा यह चेंज़ करना पड़ेगा, तो बच्चे लोग सब लोग जानते हो, cos square theta equal to 1 minus sin square theta, तो cos square 2x equal to 1 minus sin square 2x, minus cos square 6x equal to 1 minus sin square 6x, बोलो, ठीक है न, अब वो, इसको attack कर दो, तो 1 minus sin square 2x, minus खुल गया, minus 1, और minus minus कितना, plus sin square 6x, यह minus 1, यह plus 1, cancel हो गया, यह बड़े plus से इसको आँगे लेकिया हो, sin square 6x, यह minus से पीछे लेकिया हो, sin square 2x, अब formula लगा है, sin square a minus sin square b, equal to sin a plus b, sin a minus b, sin a plus b, बोले तो 6x plus 2x, into sin a minus b, बोले तो 6x, minus का कितना, 2x, देखे कितना आगया, sin का आगया 8x, multiply by sin का आगया कितना, 4x, और यही आपको prove करना था, sin 8x into sin, 4x, लिख दीजे, hands proved, नोट कर लेजे प्लीज, thank you, ओकी, चलिए बच्चों देखें, next question देखते हैं, आपका book का, NCRT का question number, 23, question number 23, कहरा 10, 4x, यही है न, 10, 4x, 10, 4x, equal to, 4, 10x, 1 minus, 10 square x, upon, 1 minus, 6, 10 square x, plus, 10 की power 4x, दीखें दोस्तों, हमको यह proof करना है, हम कैसे proof करेंगे, बचों आपको formula पता है, किस चीज का formula पता है, 10, 2x का, 10, 2x का formula होता है, 2, 10x, upon, 1 minus, square x, बस तो यही लगा रहा है, इसमें, actually यहाँ पे 10, 2x है, बट हमसे क्या बुला गया, हमसे बुला गया, 10, 4x, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, 10, 4x को, मैं लिख सकता हूँ, 10, 2 times of 2x, मलब, angle अपना क्या बन जाएगा, 2x, क्या बन जाएगा 10 का, 2x, तो हमारा जो formula है, वो अभी, x के लिए नहीं 2x के लिए लगेगा, तो 2, 10, 10, अब x नहीं आएगा, क्या आएगा, 2x अपन, 1- 10 square, x के जाएगे क्या बैठेगा, 2x, अब बस इसको आँगे, बढ़ाते जाएगे, 210, तो 2, सबसे पहले, 10, 2x की value, 210x, अपन, 1- 10 square x, 10, 2x का whole square, मतलब इसी चीज़ का whole square, 10, 2x, no, 210x, अपन, 1- 10 square x का whole square, ठीक है बेटा, कोई रिक्कत बेटा, अब 2, 2s आ, 210x हो गया, और निचे कितना हो गया, 1- 10 square x, अब इसको भी open करते जाओ, 1- 4, 10 square x, और divided by 1- 10 square x का whole square, 1-10 square x का whole square, क्योंकि उपर square तूटेगा, तो नीचे भी तो तूटेगा न, तो, 1- 10 square x का whole square, अब क्या करो, LCM ले लो, ठीक है न जी, क्या करना पढ़ेगा हम लोगको, LCM लेना पढ़ेगा, तो आओ, हम इस चीज का LCM ले लेते हैं, देखो LCM लोगके तो कैसे बनेगा, 4, 1- 10 square x, divided by, यह चीज यहाँ चलियागी, 1- 10 square x का whole square, minus 4, 10 square x, divided by, 1- 10 square x का whole square, बो ले ठीक है, अब चलो, 4 10 x होगा, चलिया, अब क्या करना हैंको, इसको simply भाई करना है, तो क्या करो, 4 10 x तो उपर बैठा रहेगा, अब आउन में कितना, 1- 10 square x, अब multiply करो लो, जो सबसे नीचे हो, सबसे उपर, 1- 10 square x का whole square, अब divide में आएगा, यह party, यह पूरी की पूरी, तो मैं इसको थोड़ा सा solve करता हूँ, आप feel करो, solve करता हूँ, देखना है कैसे solve होगा, ठीक है ना, देखो, 1- 10 square x का whole square, तो a- b का square, a square, यहने 1, plus b square, मतलब 10, square, x का whole square, मतलब 10 की power, 4 x हो जाएगा, 2 power और 2 power, 4 power, plus 2 a- b, नहीं होगा, minus 2 a- b होगा, minus 2, 10 square, x, ओके, 2 a- b, minus 2, 10 square x, minus का, 4, 10 square x, यह देखिए, एक power से, एक power क्या हो गई, cancel, ठीक है न, उपर क्या बज़ गया, 4, 10 x, bracket में, 1 minus 10 square x, ठीक है, और, यहाँ पर कितना आएगा बच्चों, 1 आगया, plus 10 की power, 4 x आगया, 2 और 4, कितना होगा अच्छा है, minus 6, 10 square x, देखिए, आप लोग यही प्रूफ करना था, hands proved, बोले कोई दिक्कत है, multiply करना थो, वैसे प्रूफ करने कोई यही पूला गया, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, done, बन जागा ना, okay, okay guys, तो यह basic हमारे classes तो चली रहे हैं, अब थोड़ा सा level को और high करते हैं, क्या, मलब हमने जो है, अभी तक आपके match की exercise 3.3, 3.3 complete कर ली, यहां तक, okay, अब हमारे पस एक topic और बचा हुआ है, बट हम थोड़ी सी of difficulty, और आपके लिए लेके आ रहे हैं, मलब अब यह समझे, कि हम पूरे तरीके से J level के अंदर, इंटर होने वाले हैं, अब देखिए, जो question आएंगे, थोड़े से high level के आएंगे, स्टार्ट करते हैं, example number 2 आपके सामने है, क्या किरा example number 2, if a equal to cos square theta, plus sine की power 4 theta, then आपको प्रूफ करना है, कि a की value जो है, 1 से लेके, 1 से लेके, 3 by 4, मतलब a is between, 1 to 3 by 4, मतलब 3 by 4 से बड़ी होगी, और 1 से छोटी होगी, मतलब आपको इसकी value पता लगानी है, कि इसकी value कहां से कहां तक जाएगी, आपको इसकी value बतानी है, कि इसकी value जो है, कहां से कहां तक जाएगी, ओके, ठीक है, question को एक बार देखिए, note कीजे, तो देखिए, यह आपके सामने question लिया गया, अब कहरा है, for all values of theta, prove that कि इसकी minimum value 3 by 4 है, a की value कहां से कहां जा रही है, 3 by 4 से लेके 1 तक, ठीक है ना, तो आईए हम देखते हैं, कि इसकी value कहां से कहां तक जाएगी, ठीक है, कैसे करेंगे इस question को करने के लिए, हलाकि दिमाग कई तरीकों से दोड़ रहा है, बट एक काम करते हैं, इस question को करने के लिए, हम जो है, completing the square method बनाने को सोचते हैं, कि इस question में, हम completing the square बनाए, तो हमाई पास function क्या है, a हमाई पास है, cos square theta, plus sin की power, 4 theta, ठीक है, अब देखिए, कि मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, मैं इसे लिख सकता हूँ, cos theta का whole square, plus, इसे मैं लिख सकता हूँ, sin square theta का whole square, ठीक ना, cos theta का whole square, plus sin square theta का whole square, a square plus b square हो गया, plus 2ab, a क्या है, cos theta, b क्या है, sin square theta, है ना, b क्या है, sin square, A plus B ka square plus 2A b कर दिया, अब देखें मैंने अपनी तरफ से यह दिया ना, तो मुझे यह क्या करना पड़ेगा, माइनस भी करना पड़ेगा, तो 2 equals theta और sign square theta को मैंने क्या कर दिया अपनी तरफ से, माइनस कर दिया, भै क्या किया मैंने इतना add कर दिया और इतना minus कर दिया, यही न मैंने किया, तो भई, add करने से minus करने में कोई फर्क आया क्या, नहीं आया, तो फायदा क्या हुआ भई, फायदा यह हुआ, यह मेरा बन गया whole square है, क्या बन गया मेरे, whole square है, काई का whole square, cos theta, plus sin square theta का whole square, minus 2 cos theta, into sin square theta, यह चीज बन चुकी है, minus 2 cos theta, into sin square theta, इतका note करिए, अब देखिए, हमारे पास यह जो function है, यह पूरा का पूरा एक cos में है, और एक sin में है, और यह cos में है, क्या problem हमारी बच्चों, महसूस करो इस बात को, कि यहाँ पर function दो function में है, जो हमारे पास a आया है, यह पूरा-पूरा function, cos में हो, मतलब यह approach हमें, यहाँ पर काम में नहीं दे रही है, तो क्या कर सकते हो, यह पूरा-पूरा cos को sin में बदल दो, यह sin को cos में बदल, तो यहाँ पर यह हो सकता है, कि जैसे ही sin square theta है, इसको आप पूरे को किस में ले जाओ, कॉस में ले जाओ है ना, तो देखी कैसे है, क्या कर सकते है आप यहाँ पे मैं बताता हूँ तो a is equal to, यहाँ पे है कॉस थीटा, और plus sin square थीटा को क्या कर दी है 1 minus cos square थीटा का whole square, minus 2 cos theta और sin square थीटा को 1 minus cos square थीटा, तो यही थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्यों, मैं कहता हूँ, अगर आप यहाँ पे square करोगे, इससे बेतर है कि आप शुरुआत में ही यहाँ पर ही, इस पूरे के पूरे को convert कर लिए होते, तो ज़्यादा easy होता, होता की नहीं होता, होता की नहीं होता, तो हम क्या करते हैं, हम पूरे के पूरे function को यहीं पर convert करके चल लेते हैं, देखिए, जैसे यहाँ मैं पास में, यह देखिए function है, equal to cos square theta plus sin की power 4 theta, है की नहीं है, यहाँ मैं पास function है, equal to cos square theta प्लस sin की पवर 4 θ, तो मैं cos square theta को लिख सकता हूँ, 1 minus sin square theta, लिख सकता हूँ, और plus sin की पवर 4 θ, तो मैं सुरुआत से ही क्या गरता हूँ, कि मैं पूरे के पूरे को sin में बतल देता हूँ, ठीक है ना, इस question में, को मैं लेके चलता हूँ, a equal to cos square theta plus sin की पवर 4 θ, a is equal to cos square theta plus sin की sin की पवर 4 θ, ठीक है, अब हमें, अब हमें यहाँ पर completing the square करनी है, अब हमें completing the square करनी है, यह रिखिए, तो 1 minus sin square theta plus sin की पवर 4 θ, हो गया यह, 1 minus sin square theta plus sin की पवर 4 θ, अब हमें completing the square यहाँ पर लगानी है, ऐसे adjust करना है अपने function को, कि यह कुछ काम में आ जाए, देखिए, आराम करते हैं कोई जल्दवाजी की बात नहीं है देखो बिटा आप क्या करो sin की power 4 theta को सबसे आंगे लिख लो लिख लिया और minus sin square theta को पीछे लिख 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 लिया और plus 1 को पीछे जान दो plus 1 को पीछे जान दो अभी आप लोग बच्चे नय हो थोड़ा सा completing the square में square बनाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा मैं धीर धीरे practice हो जाएगी बिटा देखो आपके पास format जो बनती वो क्या बनती है ax square plus bx plus c बस यह आपको धेहन रखना है quadratic equation क्या होती है हाँ यह format आपको बनानी है देखना जो जो मैं कर रहा हूं क्या मैं इसको sin square theta का whole square लेख सकता हूँ तो यह मिल गया a square क्या मिल गया a square minus 2 का पता पता नहीं तो मैंने 2 से divide कर दिया 2 से क्या कर दिया divide कर दिया और maths कहती कि 2 से divide करो तो sorry 2 का multiply किया divide नहीं 2 का multiply किया तो 2 का क्या किया divide 2 से 2 क्या हो जाएगा cancel, मतलब कोई effect नहीं आएगा, और ये देखो, sin square theta, देख गया, तो फाइदा क्या हुआ, a square minus 2ab, भई, a तो पता था ना, बट 2ab का पता नहीं था, तो 2ab दिखने लग गया कि नहीं दिखने लग गया, बोले yes or no, plus 1, पीछे वाला, बोलो हाँ, 2ab, एक चीज़ बड़े भूल a square minus 2ab, plus होता b का square, plus होता b का, b के रूप में किसकी पहचान हुई है, 1 by 2 की, तो 1 by 2 का whole square हमको क्या करना पड़ेगा, add करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, बोलो पक्की बात, okay, 1 by 2 का whole square हमने add कि अपनी जीब से, तो maths कहती है, जो add करो, वो क्या करो, subtract करो, तो minus 1 by 2 का 1 by 4 होगा, और ये पुराना अपना plus का 1, आप यकीन मानी है, ये जो लिखाया है, वो ही है, आप काटा कूटी करोगे तो वो ही आजागा, करके देख लो, बोलो इससे ये क्या हो जागा, हो जागा की नहीं होगा, इससे ये cancel हो जागा, 2 से 2 क्या हो जागा, plus 1 बचा रहेग plus की minus, minus, because formula a square minus 2ab plus b square, तो minus b की जगा कोन है, बोलो, 1 by 2 का whole square है, और इतना पार्ड बनेगा, तो minus 1 by 4 plus 1, चलो solve कर लो, तो minus का 1 plus 4 by 4, बोलो answer कितना है, 3 by 4, तो plus का कितना हुआ, 3 by 4, any problem, कोई दिक्कत, yes, अब देखते हैं, कि इसकी minimum value और maximum value क्या होगी, अच्छे से समझना बढ़िया से, इसकी minimum value और maximum value क्या होगी, हमको निकालना है, देखिए, sin theta minus 1 by 2, a की value इतनी आई है, a की value कितनी आई है, a की value आई है, 3 by 4, plus sin theta minus 1 by 2 का whole square, ठीक है न, sin square theta minus 1 by 2 का whole square, ये चीज़ आई है, भाई, इसका मान, इसकी value minimum क्या हो सकती है, 0, क्यों 0, क्योंकि किसी number का square, कम से कम क्या हो सकता है, 0, क्योंकि किसी भी number का square negative तो हो नहीं सकता है, भाई होता है, जाएगा, तो a की value उस समय जो आपको मिलेगा, वो minimum मिलेगी कि maximum मिलेगी, कम, मिलकुल सही बात है, अरे भाई है, जब तुम्हाइसान जो जो जोड़ रहा है, वही 0 हो गया, तो जो जोडने वाला 0 है, तो क्या कर देगा, इसको minimum तो कर देगा, तो a minimum, बोलो, किती हो गई, 3 by 4, मतलब a की minimum value किती हो गई, 3 by 4, पकी बात, चले बहुत बढ़िया, अब देखो भाईसाब, फिर से आते हैं expression पे, क्या expression था, 3 by 4, plus sin square theta, minus का कितना, 1 by 2, यही था, चलो, अब a square minus sin square theta, minus 1 by 2 का whole square था, यही था, यही था, अब हमको निकालनी है, a की maximum value, एकी maximum value, yes or no, तुम यह समझ लो कि यह तुम्हारे quarterly exam के marks है, बोलो हां, तो quarterly exam के marks तुम्हारे fix है, yes or no, और यह तुम्हारे half yearly के marks है, किसके marks है, और quarterly plus half yearly equal to final marks, तो अगर तुम चाहती होगी तुम्हारे marks, final marks जादा से जादा हो, maximum हो, तो यह वाला marks जो होना चाहिए, यह जा मतलब इसकी आपको maximum value निकालनी है, बोलिए सौनो, इसकी आपको कौनसी value निकालनी है, maximum value, मतलब आपको sin square theta minus 1 by 2 की जादा से जादा value चाहिए, है, okay, तो इसकी जादा से जादा value क्या होगी, इसकी जादा से जादा value क्या होगी, इसकी जादा से जादा value होगी 1 by 2, क्या होगी इसकी जादा value, 1 by 2, क्यों होगी, sin theta की maximum value कल मैंने आपको बताई थी, plus 1 होती है, तो sin square theta की maximum value किती होगी, 1 का square 1 ही तो होता है, तो 1 minus 1 by 2, बोलो कितना आया, 1 by 2, भाई ये जादा कब होगा, ये जादा तब होगा, जब ये जादा होगा, हाई या ना, ये जादा होगा ना, तो ये जादा होगा, भाई आपको ये total जादा पता लगाना है, तो यह total जादा तब होगा जब यह यह चीज़ जादा होगी sin square theta जादा होगी और sin square theta की value maximum को होती है? 1 होती है और 1 minus 1 में से 1 minus 1 by 2 minus करो तो बुलो कितना हैगा? मतलब यह जो पूरा bundle आपका देख रहा है जिसको मैं red color से pack कर रहा हूँ यह pink color से इस packet की maximum value बुलो कितनी है? 1 upon 2 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिटा? 1 upon 2 का whole कि square क्योंकि बात चल रही है maximum की किसकी बात चल रही है? maximum की तो 3 by 4 plus 1 by 4 3 plus 1 कितना? 4 by 4 answer कितना हुआ? 1 मतलब minimum value कितने पे set हुई? 3 by 4 पे और maximum value कितने पे set हुई? 4 पे तो आ गया है हमारा answer कि A की minimum value 3 by 4 और maximum value कितनी? 1 A क्या था हमारा? यह जबरदस्त सा function दिख गई? तो minimum value है यह और यह? maximum value है clear हुआ? clear हुआ कि नहीं हुआ? मतलब A का जो output निकलेगा वो कहां से कहां तक निकलेगा? 3 by 4 से लेके 1 by 4 3 by 4 से लेके कहां तक है? 1 तक है यह भी include है यह भी include है तो मैंने बता था close interval लगेगा तो A का जो value आएगा A belongs to 3 by 4 close से लेके कितना? 1 चेक करते हैं भाई answer 3 by 4 से लेके कितना? 1 आई बात समझ में जी? कोई दिक्कत? तो अच्छे से इस question को note कीजे पहले, बढ़िया question है, तगड़ा question है और किस level का question है? J mains level का question है बच्चो यह question जो होते हैं यह ऐसे नहीं आते हैं exam में अगर exam में दे दिये ना ऐसे question तो पूरी class के बारे बच जाएंगे बटा समझगे ना? यह question आपके बहुत तगड़े है J mains level के question है, कई सारी अप्रोच लगरी है, बहुत सारी अप्रोच लगरी है इसमें, ठीक ना? स्क्वारिक लगरा है, फिर आपको greater than, lesser than लगरा है, तो आपको 3-4 बार, आप यह सोच रहे हो बच्चे, खासकर वो बच्चे जो पहले बार पढ़ रहे हो आप यह सोच रहे हो कि पहली बार में आपको इसमें full confidence आएगा, बिल्कुल नहीं ना मुझे आया था, और ना आपको आएगा जब 4-6 बार आप इसकी practice कर लोगे ना, तब आपको लगेगा कि हाँ मेरे को यह समझ में आ गया मेरे को यह बन रहा है, पहली बार में इसको आपको confidence आई नहीं सकता है किसी को नहीं आता, तो इसके लिए आपको इसकी बार-बार practice करो, एक, दो बार, तीन बार, चार बार लगाओगे, तब आपको समझ में आगा कि maximum minimum क्या होता है, maximum minimum क्या होता है हम इस पूरे के पूरे function की minimum और maximum value find कर रहे थे जिसके लिए हमने किस में convert किया इसको पूरे को, पूरे को sign में ले गए पूरे को, पूरे किसको भी ले गए, sign में यहाँ पर हमने एक attempt किया, किसको हमने पहले cost में रखा, sign में रखा, बट यह हमार experiment fail हो गया यह हमार experiment जो है, पहला वाला क्या हो गया, fail हो गया, फिर हमने पूरा का पूरे, इसको sign में convert किया, मतलब कुल में लाकर मैं आपको बताऊं, कि यहाँ से ले करके, यहाँ तक की चीज, यह useless है यह कोई काम की नहीं बैठी थी अपने, फिर मैंने इसको किस में ले गया था, पूरा sign में, तब यहाँ से बात बनना सुरू हुई, यह देखी, यहाँ से solution इसका actually सुरू हो रहा है, ठीक है, फिर मैं sign में ले गया, sign में ले जाने के बाद मैंने इसको completely whole square बनाया है, whole square के बाद मैंने minimum निकाला, maximum निकाला, फिर मेरा finally minimum और maximum आया है, तो चलिए, फटा बड़ इसको note करिए, पहले question मना ये, question note करिए, question के बाद इसका solution बनाते हैं, चलो शुरू हो जाओ बच्चों, तो बच्चों एक doubt one में आ रहा कि सर क्या हर question को quadratic equation बनाएंगे, नहीं बच्चों, देखो जहां पर आपको two power और four power दिखे, वहां पर 90% question जो है, आपका quadratic formula से ही solve होगा, वहां पर आपको quadratic से ही solve होता है question, ओके, और quadratic आपको एक बहुत बड़ीया relax दे देता है, quadratic quadratic बनाने का फाइदा क्या है, चलो समझो इसे, जैसे मान लो आपके पास लिखा हुआ है, x square plus one, अब मैं आप से पूछूँ कि इसकी minimum value क्या है, तो यार बड़े आराम से बता सकते हो, आप लोग इसकी minimum value, इसकी minimum value होगी one, क्यों, अरे यार ये square है ना, ये square है, किसी number का square गिरा से गिरा क्या हो सकता है, zero, कोई number का square कम से कम क्या हो सकता है, zero, तो भाईया, इसको minimum बनाना है, मतलब इसको छोटा से छोटा करना पड़ेगा, और छोटे से छोटा किसी number का square कितना होता है, zero, क्योंकि 0 के नीचे negative होता है square तो अभी negative होते ही ना तो 0 होगा और जब यह 0 होगा तो यह plus 1 होगा जब यह minimum है तो यह कुछ भी रहा यह तो constant है ना तो answer कितना बनेगा 1 तो 1 कौनसी value set होगी इसकी minimum value कौनसी value set होगी minimum value क्योंकि समय आपका यह minimum है इसको इसलिए मैंने example से बढ़ाया कि आपके मानलो total exam quarterly और half yearly से मिल करके जुड़के बनने है total marks अब यह तो fix है भाईया अब यह बदल सकते हो आप तो अगर आपको total marks minimum चाहिए है तो इसको क्या होना पड़ेगा minimum की maximum minimum ही होना पड़ेगा क्योंकि minimum plus given equal to minimum तो इसलिए x square की minimum value क्या होती है 0 तो दुनिया का कोई भी square एक number हो उसकी minimum value क्या हो जाती है मज़ा आजाता है फिर इसके बाद जो बाकी में उसमें नपट लो समझ में आया ना इसलिए हम लोग square बनाने का favor करते है चलो बहुत लंबी बात हो चुकी इस बारे में जल्दी से बच्चो नोट कर लो खतरनाक question है ये वाला चलिए नोट करिए इसका क्या निकालना है इसकी value प्रूफ करनी थी कि a की value यहां से लेकि यहां तक like कर रही है मतलब maximum and minimum value आपको निकालनी थी फटा वट नोट करो बच्चो बच्चो देखें यहां पर मैंने इसका answer इस type से दिया है a की value जो है 3 by 4 से बड़ी है चो सरी बड़ी है इक्वाल है और 1 से less और equal है 1 से less और equal है इसको क्या बोलते है inequality notation क्या बोलते है इसको और यह कहलाता है interval यह क्या कहलाता है interval मतलब 3 by 4 से लेके एक तक तो भई यह maximum कितनी जाएगी minimum कितनी जाएगी 3 by 4 चलिए तो एक बहुत बढ़िया question मिला हम लोगों को ठीके ना J level का question था यह हमने कर लिया इसको अब आँगे बढ़ते हैं लिओ भाई एक तूफान गया दूसरा तूफान आया एक नया तूफानी question फिर से J E और NDA level की घंटी वजाता हुआ question आपके सामने find the value of 3 cost 20 minus 1 20 बच्चे देखके परिशान सर आपने cost 20 नहीं पढ़ाया 20 minus 1 upon cost 20 बोलो ठीक है न बच्चो अब इसके बाद देखो इसके बाद क्या करना है LCM ले लो तो 3 cost root 3 cost 20 minus sign 20 और यहाँ पे चलो जो है ठीक है ओके बच्चो अब इसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद आपको यह समझे कि यहाँ पे क्या लिखा है 4 लिखा है तो मैं देखो अच्छे समझना है इसको इसको ऐसे समझना root 3 by 2 cost 20 1 by 2 cost 20 हाँ ठीक है तो इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको एक चीज समझो कि 4 का multiply इस पूरी process में यह पूरा bracket ले लो बोलो 4 का multiply तो 4 का multiply 4 कड़े बाद अब इस 4 को इस 4 को 4 ना लिख करके लिख दो 2 into 2 बोलो लिख सकते हो के ने लिख सकते हो अब देखना ध्यान से 4 को बाहर कर लिया रूट 3 cost 20 minus sin 20 divided by divided by यहाँ पे क्या लिखा देखो जी 2 into 2 है तो 2 into 2 into sin 20 और cos 20 बोलो चलेगा की नहीं चलेगा 2 टू जा 4 4 से 4 कैंसल हो सकता है ना तो कोई फेक्ट नहीं पड़ेगा चलो इनको साथ में ले लो कल मैंने पढ़ाया था 2 sin theta cos theta फर्मुला भूल चुके बच्चे क्या होता answer sin 2 theta क्या होता sin 2 theta तो यहाँ पर theta क्या है 20 है यह भी 20 है तो इसका कितना बन जाएगा sin 40 कितना बन जाएगा sin 40 तो 4 बाहर root 3 cos 20 minus sin 20 बोलो हाँ divided by 1 2 यह है किसा नो और यह कितना हो गया sin 40 कितना हो गया sin 40 ठीक है ना अब एक काम करो अब एक काम करो 4 के नीचे sin 40 को बाहर लियाओ 4 के नीचे sin 40 को क्या लियाओ बाहर अरे यह बाहर चला गया 4 के अपॉन में आ गया sin 40 अब क्या बच गया root 3 cos 20 उपर minus sin 20 यह सा नो अब यहाँ पर क्या बचा पूरे में 2 बचा कि नहीं बचा तो मैं इस 2 को बाहर देता हूँ इसको भी 2 दे दिया और इसको भी 2 दे दिया अब ध्यान से देखो बच्चों इसको मैंने 2 दे दिया तो यह है 4 अपॉन में sin 40 ठीक है ना multiply देखो root 3 by 2 root 3 by 2 sin में कितने degree पर होता 60 degree पर होता है कि नहीं होता है तो मैं क्या लिख सकता हूँ इसको sin 60 sin 60 और यह क्या है cos 20 minus 1 by 2 1 by 2 cos में कितना होता 60 होता है sin 20 into कितना cos 60 देखिए 4 upon sin 40 देखो formula बन रहा है क्या बन रहा है sin A cos B minus cos A sin B बन रहा है ना किसका formula sin A minus B का मतलब की sin of 60 minus B कितना है 20 तो यह कितना बन गया बच्चों यह बन गया 4 upon sin 40 और यह भी कितना है sin 40 40 से 40 क्या हो गया cancel बो answer कितना आ गया 4 आ गया के बल यही आपको सीखना था देखिए तो इसका answer find the value चली देखिए बिटा अब देखते है question example number 4 देखिए कह रहा if theta lies in second quadrant बिटा एक line लिखी हुई है तो जरूर कोई ना कोई इसका मतलब निकला होगा बिटा देखिए धियान से theta lie कर रहा second quadrant में second quadrant में second quadrant second quadrant में second quadrant में बिटाब किसका घर है और यह नीचे कितना आजाएगा multiply होगा under root 1 minus cos square theta under root 1 minus cos square theta अरे a plus b a minus b उल्टा बोल गया हमे under root 1 minus sin square theta yes or no तो आपको simple multiply कर देना है तो under root 1 minus sin square theta बोली है equal to under root 1 minus sin square theta क्या हो जाएगा बोलो cos square theta हो जाएगा हाँ या ना अब cos square theta root के अंदर से निकलेगा बस यही गलती हो गई cos square theta root के अंदर से निकलेगा अब एक नई चीज़ सिखा रहो बिटा आप लोग को बाकि सारे बच्चे सीधे इसको cos theta लिखेंगे आप एक नई चीज़ सीख लो सभी बच्चों जो class में हो कि अगर कभी भी root x square निकले तो आप इसको mod x लिखो क्या लिखो mod x कभी भी root के अंदर से class 10 तक आप पढ़ते आते हो क्या कि 2 का square जो होता है 2 होता है बोलो हाँ root से square cancel हो जाता है अब बोलो कि 9 का 9 मतलब अंदर root 3 का square equal to 3 का square है बोलो हाँ तो अंदर जो बाहर निकलेगो mod 3 निकलेगा क्या निकलेगा mod 3 मतलब कुल मिलाके CD line में है under root x से square equal to mod of x अब mod x का मतलब क्या होता मलूम है mod x का मतलब होता है या तो plus x या तो minus x अब बोलो कि 4 का मतलब plus minus 2 आपने इतना घुमा क्यों दिया घुमाना जरूरी था इसलिए घुमाया है तो ये क्या होगा plus minus x अब बोलोगे इसलिए plus आएगा की minus आएगा मेरा जवाब होगा स्वादा नुसार क्या होगा स्वादा नुसार जब नमक मिलाती न तो लिखा रहता न स्वादा नुसार नमक मिलाएं तो यहां पे भी स्वादा नुसार मतलब as per need as per हाँ तो वेटा as per need यहां पर हमको sign लेना है अब आपको खटाक से समझ मायाँगा तो cos square theta cos square theta जो नीचे बैठा है उसका जो root निकलेगा वो निकलेगा mod of cos theta क्या निकलेगा mod of cos theta अब स्वादा नुसार question में घंटी बजा रखिए बोल यह theta कौन से quadrant में है तो second quadrant में cos क्या होता positive की negative तो बता यह plus cos theta टूटेगा की minus cos theta टूटेगा हाँ तो यह जो mod हटेगा second quadrant में तो खुद का एक negative sign लेकर के आएगा बच्चो और negative sign लेकर आएगा तो यह बनेगा minus 2 sec theta बोली आया सुन में ना हाँ तो यह भी बहुत ही बढ़िया question है NDA level का question है बच्चो चलो फटा फट से अपनी copy में इसको कर डालो और याद रखना कि अपके बाद कि कभी भी under root के अंदर की कोई चीज टूटेगी तो कि इसमें टूटेगी mod में और mod के बाद क्या लगेगा स्वादानुसार यह दे को hint दी गई है under root alpha square equal to mod of alpha for every real number alpha उसके बाद फिर quadrant करूल लगाई है और plus हो तो plus लगाई है minus हो तो minus लगाई है बुली clear तो note करिए जल्दी से इसको आप जानना चारे कि mod क्या है तो mod से गल्ती नहीं होगी आपकी गल्ती नहीं होगी mod जो होता है वो गल्तीयां नहीं होने देगा आपकी ठीक ना अभी तक क्या है आप जो भी पढ़ रहे थे ना बेटा first quadrant में पढ़ रहे थे तो first quadrant में mod और लगाने की कोई जरूत नहीं होगी बट अब चारू जगए आपको चलना है इसलिए mod लगाना पढ़ेगा समझ में आगया अब बाकी mod की महिमा हम आने वाले chapter में पढ़ेंगे बड़ी अपार महिमा है modulus function की एक बहुत बड़ा function है बच्चों ठीक ना तो उसको हम पढ़ेंगे चलिए देखिए बच्चों अगला question है example number 5 है the find the value of 109-1027-1063-1081 बेटा इसके लिए क्या करो आपको ये 109 के साथ 1081 को साथ में ले आओ ये देखो ले आए plus में और 1027 के साथ 1063 को ले आओ साथ में ये ले आओ 1027 और 1063 ये साथ में ले आए ले आए अब देखो बेटा 109 के साथ आप 1081 को ले आए हो अच्छा क्यों ले आए हो क्योंकि 10 theta is equal to कितना होता cot 1091 को क्या लेख सकते हो 1081 को आप लेख सकते हो cot 9 कैसे 1081 equal to 10 90 minus 9 बोले ये सवान हो 1091 अश्वीटा कितना होता cot theta तो ये कितना हो गया cot 9 तो यह हो गया 10 9 plus cot 9 10 9 plus cot 9 माइनस कॉमन लेके 10 27 और 10 60 थी को क्या लेख सकते हो 10 90 minus 27 yes or no तो माइनस कॉमन लेके हो जागा 10 27 plus cot 27 तो ये दो टर्म बन गए हमाँ पास एक ये वाला और एक ये वाला अब 10 9 को cot 9 को solve करते हो देखो तो 10 9 4 9 equal to कितना होता है देखो बिटा कैसे होगा sin 9 upon cos 9 plus cos 9 upon sin 9 बिटा ये नीचे multiply हो जागा sin 9 cos 9 आएगा और उपर sin square 9 plus cos square 9 कितना हो गया 1 तो ये बन गया अपने पास 1 upon sin 9 cos हमने क्या किया 2 का multiply नीचे किया 2 का multiply उपर किया 2 बन जा 2 और 2 sin theta cos theta बोलो कितना हो गया sin 2 theta याने कि sin 18 आगया समझे में तो पहली value इस वाले की कितनी आगई sin 18 ये वाला जो पार्ट है इस की value कितनी आगई sin 18 अब अगले वाले पार्ट को देखते है बच्चों 10 27 और 27 तो ऐसे ही इसको solve करोगे तो उपर 1 बन जाएगा और नीचे क्या जाएगा sin 27 और cos 27 पका फिर 2 का उपर multiply और 2 का नीचे भी multiply yes or no तो 2 बन जा 2 और 2 sin a cos cos equal to sin 2 है मतलब sin 2 into 27 कितना होगे sin 50 sin 54 clear है sin 54 इदे को ये किसमे sin 18 है ये क्या है sin 18 और ये आपके पास में sin 54 है भाई sin 54 को आप क्या लिख सकता हूँ भाई sin 54 मतलब sin of 90 minus 36 बुली हाया ना और sin 90 minus theta क्या होता cos theta याने cos 36 तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ cos 36 तो मतलब कुल मिला के आपके पास ये वाला part जो है और ये वाला जो part है sorry मतलब इसको तो arrange करने के बाद की बात है मतलब ये जो question है ये दो part में बदल गया ये जो इसको इसको साथ में ले लिया था मैंने और इसको इसको साथ में ले लिया था yes or no अब ध्यान से लेखे question दो part में बदल गया था बीच में minus और दूसरा part यह था अब पहले part की value हमने कितनी निकाली है 2 upon sin 18 अब दूसरे part की value हमने निकाली 2 upon sin sorry cost 36 बुले है सनो आप चलिए 2 sin 18 की value आपको रखनी रखनी की नी रखनी है अब आपको table मैंने उस दिन दिखाई थी sin 18 की चलो मैं चलता हूँ, आपको table वापस दिखाता हूँ, sin 18 की, हाँ, हमको क्या क्या चाहिए, sin 18 चाहिए, cos 36 चाहिए, ना, ये लो भाई साब, ये आ गई 18 की table, sin 18 under root 5 minus 1 upon 4, हाँ या ना, और cos 36 under root 5 plus 1 by 4, तो sin 18 हमाँ पास कितना है, under root 5 minus 1 by 4, और cos 36 कितना है, बिलकुल इसका opposite, under root 5 plus 1 by 4, है ना, तो बस इसकी value रखना है, under root 5 minus 1 by 4, under root 5 plus 1 by 4, बस ये value रखना है, तो चलिए value रख देते हैं, देखिए, 2 upon, देखो 2 upon है, 2 उपर काई बठा है, under root 5 minus 1 upon 4, तो 4 पलटी मारके कहा हूँ under root 5 plus 1 by 4, बुली yes or no, 2 4 जा 8, तो उपर भी 8, और यहां पर कितना आगे, under root 5 minus 1, फिर, इधर पर minus का 8, under root 5 plus 1, clear हुआ, इसको solve कर लेंगे, बुली answer कितना आएगा, 4, कितना आएगा answer, 4, clear हो गया, बन जाएगा, any problem, yes, तो इस तरीके से बच्चों, ये question हमको solve करना है, इस तरीके से ये question हमको solve करना है, तो चलिए, note कर लिजए इस question को, ये आज का last question था, कल इसके आँगे की class को हम continue करते हैं, thank you so much for being with us.